आत्मा की खोज, अनंत शक्ति, आनंद और शांति, ईश्वरीय भक्ति के लिए जुड़े रहें हमारे चैनल से। आपका अपना चैनल गुरु अशोक तिवारी, लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। जय माता की, जय परशुराम। श्री गणेशाय नमः। प्रिय बंधुओं, मान लो कोई व्यक्ति दुष्ट है और उस दुष्ट व्यक्ति के पास में कोई एक अति उत्तम विद्या है तो हमें किसी भी प्रकार से उस दुष्ट व्यक्ति की दुष्टता को सहन करते हुए भी उसके पास से वह अति उत्तम विद्या ले लेना चाहिए। ऐसा ही मोक्ष से संबंधित ज्ञान का है। यदि मोक्ष से संबंधित ज्ञान हमें किसी भी योनि के प्राणी से, किसी भी धर्म के व्यक्ति से, चाहे वो स्त्री हो या पुरुष हो या बालक हो, यदि उससे हमें मोक्ष संबंधी ज्ञान प्राप्त होता है तो बिना किसी संकोच के हमें ऐसे प्राणी से मोक्ष संबंधी ज्ञान ले लेना चाहिए। अब किसी जगह जहर रखा हो, उस जहर में कहीं भी एक आध अमृत की भी बूंद पड़ी हो, ये हमें जब ज्ञात हो जाए कि इस जहर में यहाँ पर अमृत की बूंद पड़ी है तो हमें उस जहर में से उस अमृत की बूंद को निकाल करके पी लेना चाहिए। अब यहाँ पर जहर से अर्थ उन पेय पदार्थों से है जिन पेय पदार्थों को पीने के लिए शास्त्र मना करते हैं, जैसे मदिरा आदि। अब मदिरा पीने का तो शास्त्र मना करते हैं, लेकिन साथ में मदिरा समुद्र से निकला हुआ एक रत्न भी है। इससे आशय यह है कि उसमें कुछ अच्छाई भी है और कुछ बुराई भी है। अब मान लो आपको कोई ऐसी बीमारी हो जाए जो मदिरा के पीने से ठीक हो रही हो और डॉक्टर आपको कह दे कि नहीं, आपको इस बीमारी को ठीक करने के लिए मदिरा का पान करना चाहिए, तो ऐसी स्थिति में आप डॉक्टर की सलाह के अनुसार उस मदिरा का पान कर सकते हैं। तो यहाँ पर यह वही आशय है जो कि पहले हमने कहा कि जहर में से भी अमृत।
निकालने की जो बात कही है कि अगर जहर में कहीं अमृत की बूंद पड़ी हो तो वो निकाल करके हमें पी लेना चाहिए। अब यहाँ पर एक बार हम और उस बात को पुनः स्पष्ट कर देते हैं कि वे सभी पेय पदार्थ जिन्हें पीने के लिए शास्त्र मना करते हैं, बाई चांस देव के संयोग से कोई ऐसी बीमारी तुम्हें हो जाए किसी को भी, है, और डॉक्टर कह दे कि इस पेय पदार्थ के पीने से ये बीमारी ठीक हो जाएगी, चाहे भले ही वह मदिरा क्यों ना हो, तो ऐसी स्थिति में अपने प्राणों की रक्षा के लिए हम उस निषिद्ध पेय पदार्थ को भी पी लेते हैं तो कोई दोष नहीं लगता है। इसी बात को जहर में से अमृत की बूंद निकालने का कहा गया है। कोई बात जो अति उत्तम हो और वह हमें बालक से प्राप्त हो रही हो तो अति उत्तम ज्ञान हम बालक से भी ले सकते हैं। इसी प्रकार से यदि किसी अपवित्र जगह पर सोना पड़ा हो तो अपवित्र जगह पर उस पड़े हुए सोने को भी हमें ग्रहण कर लेना चाहिए। इसीलिए किसी कवि ने कहा कि उत्तम विद्या लीजिए जो काहू पे होए, परो अपावन ठोर में कंचन तजे न कोय। उत्तम विद्या यदि किसी के भी पास में है तो हमें ले लेना चाहिए। ठीक वैसे ही अपवित्र जगह में पड़े हुए सोने को भी हमें उठा लेना चाहिए, यानी उसे वहाँ पर पड़ा हुआ नहीं छोड़ देना चाहिए। बंधुओं, आज के लिए बस इतना ही। शेष अगले भाग में नए विषय के साथ में हम पुनः उपस्थित होंगे। आज्ञा दीजिए। धन्यवाद। जय माता की जय, जय परशुराम जी की।